सभी यूट्यूब देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार। सत्य ही है सच की जीत चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको खूनी आंव, दस्त में खून आना, रक्तातिसार, इसके बहुत ही सरल नुस्खे बताएंगे, कई सारे नुस्खे बताएंगे ताकि आपको जो भी Nuskha सरल लगे वही आप प्रयोग कर सकते हैं। शुरू करते हैं, नुस्खे क्या हैं। गाय के मक्खन में शहद मिलाकर चाटने से रक्तातिसार के रोगी को तुरंत लाभ होता है। 50 ग्राम चावलों को 250 ग्राम पानी में भिगो दें। दो घंटे के बाद इस पानी में मिश्री मिलाकर पीने से रक्तातिसार में लाभ होता है। तीन ग्राम नागकेसर के चूर्ण को दस ग्राम दस ग्राम गाय के मक्खन में मिलाकर खाने से रक्तातिसार मिट जाता है। अड़ूसे के पत्तों का सौरस लेने से रक्तातिसार मिट जाता है। यह प्रयोग रक्तपित्त में भी बहुत लाभदायक है। बेलगिरी दस ग्राम, सूखा धनिया दस ग्राम और मिश्री बीस ग्राम लेकर पीस लें। इसको पाँच ग्राम की मात्रा में दिन में तीन बार ताज़े पानी से सेवन करने से खूनी दस्तों में शीघ्र लाभ होता है। बारह ग्राम पिसे हुए धनिए में बारह ग्राम मिश्री मिलाकर आधा कप जल में घोलकर सेवन करने से दस्त में खून आना रुक जाता है। aav कोई सी भी हो, सौंफ, सौंठ और छोटी हरड़ प्रत्येक बराबर मात्रा में लेकर घी में भूनकर पीस लें। इसके बाद उतनी ही मात्रा में मिश्री मिलाकर पाँच ग्राम की मात्रा में प्रारंभ में दिन में चार बार और लाभ होने पर दिन में दो बार प्रयोग करें। यह बहुत ही सरल और लाभदायक Nuskha है। मिट्टी के बर्तन में ढाई सौ ग्राम दूध, शक्कर स्वाद अनुसार और आधा नींबू निचोड़कर मिलाकर पिएं। इससे पेट में हल्की सी जलन होगी, किंतु खून के दस्त बंद हो जाएंगे। दस्त में रक्त आने पर aam की गुठली पीसकर छाछ में मिलाकर पीने से लाभ होता है। aam के पत्तों को छाया में सुखाकर पीसकर बारीक कपड़े से छान लें। इसे रोज़ाना दिन में तीन बार आधा चम्मच की मात्रा में गर्म पानी से सेवन करना बहुत ही लाभकारी होता है। बीस ग्राम जामुन की गुठली पानी में पीसकर आधा कप पानी में घोलकर सुबह शाम दिन में दो बार पीने से खूनी दस्त बंद हो जाते हैं। यह अत्यंत ही लाभदायक प्रयोग है।
पंद्रह ग्राम अनार के सूखे छिलके और लौंग दो नग लेकर पीसकर एक गिलास पानी में दस मिनट तक उबाल कर छान कर आधा आधा कप की मात्रा में रोज़ाना तीन बार पीने से दस्त और pechis में लाभ होता है। जिन रोगियों के पेट में aav की शिकायत बनी रहती है अथवा डिसेंट्री या स्प्रू संग्रहणी रोग की शिकायत रहती है, उनके लिए इसका नियमित सेवन बहुत ही लाभदायक है। aav खून के दस्त आने पर एक प्याज को काटकर पानी से धोकर गाय के ताज़े दही के साथ खाने से लाभ होता है। प्याज को पीसकर नाभि पर लेप करने से दस्त बंद हो जाते हैं। दो चम्मच खसखस पोस्त के दाने में पानी डालकर पीसकर चौथाई कप दही में मिलाकर प्रतिदिन दो बार छः छः घंटे के अंतर से सेवन करने से pechis, दस्त और मरोड़ ठीक हो जाते हैं। खसखस की खीर बनाकर खाने से भी लाभ होता है। मेथी के पत्तों का साग को तलकर खाने से आवातीसार मिटता है या मेथी के पत्तों का रस 60 ग्राम घी में 6 ग्राम शक्कर मिलाकर अथवा मेथी का चूर्ण दही में मिलाकर खाएं, यह प्रयोग भी आवातीसार नाशक है। एक गिलास चावल के धोन में मिश्री मिलाकर पीने से रक्तातिसार में लाभ होता है। यह प्रयोग स्त्रियों के रक्त प्रदर में भी लाभकारी है। रक्तातिसार व आंतों के घाव में बेर खाना परम लाभकारी होता है। एक कप गन्ने के रस में आधा कप अनार का रस मिलाकर सुबह व रात दिन में दो बार पीने से रक्तातिसार मिट जाता है। pechis डिसेंट्री में दस काली मिर्च पीसकर पानी से फंकी लेने पर लाभ होता है। अम्बीबिक pechis में इसबगोल का प्रयोग रामबाण है। यह aav को बाहर निकालकर aav का बनना बंद कर देती है। इसबगोल के जो प्रयोग दिए हैं वे बहुत ही अच्छे हैं और इनको अपनाकर आप लाभ उठाएं। 25 ग्राम इसबगोल, 25 ग्राम भुनी हुई सौंफ और 25 ग्राम कच्ची सौंफ, इन तीनों को पीसकर एक चम्मच भर की मात्रा में प्रतिदिन भोजन करने के बाद ताज़े पानी से सेवन करने पर समस्त जीवन आराम से बीतेगा। यह लंबे समय तक करते रहना पड़ता है, बहुत ही अच्छा उपाय है।
तुलसी और पान का रस समान मात्रा में गर्म करके बच्चों को पिलाने से दस्त साफ आते हैं, पेट फूलना व अफारा ठीक हो जाता है। तुलसी की पत्ती को शक्कर के साथ सेवन करने से pechis दूर होती है। तुलसी के पत्तों का काढ़ा पीने से दस्तों में लाभ होता है। 10 ग्राम तुलसी के पत्तों का रस रोज़ाना पीने से मरोड़ और अजीर्ण में लाभ होता है। छोटी हरड़ व सौंफ को घी में भूनकर व पीसकर मिश्री मिलाकर एक चम्मच रोज़ाना गर्म पानी से लेने पर pechis में लाभ होता है। बेल पत्थर का गुदा पानी में मथकर शक्कर मिलाकर शरबत बनाकर एक एक कप दिन में तीन बार पीना दस्त व pechis में बहुत ही ज़्यादा लाभ होता है। छोटी हरड़ और पीपर का चूर्ण, छोटी हरड़ दो भाग और छोटी पीपर एक भाग लेकर दोनों का बारीक चूर्ण बना लें। इसके एक से डेढ़ ग्राम की मात्रा में भोजन करने के बाद आवश्यकता अनुसार तीन दिन से लेकर एक एक सप्ताह तक निरंतर प्रयोग से aav और शूल सहित दस्त अमीबिक डिसेंट्री में भी लाभ होता है। आपको कई सारे छोटे छोटे नुस्खे बताए हैं। आपको जो भी सरल लगे वही Nuskha आप प्रयोग कर सकते हैं। इनके कोई साइड इफेक्ट नहीं है। खाने पीने का आपको परहेज़ रखना है। ज़्यादा तली भुनी चिकनी चीज़ें नहीं खानी है। हल्का भोजन जो पचने में सरल हो वही भोजन का आप प्रयोग करें। उम्मीद करता हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। आपने अपना कीमती समय मेरा वीडियो देखने के लिए दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।